Hello students! मैं वीना गुपता. आज मैं आउगनाइजिशन में आपको आगे बताना चाहते हूँ. Last day हम यहने आपको formal organization के बारे बताया था. आज उसके आगे informal organization के बारे बताना चाहते हूँ. informal organization का मतलब होता है अनपचारी sunghartan अनपचारी का मतलब होता है बल्कि ये अनायासी पारसपरिक समान ही तो रूचियों धर्म एवं संबंध के कारण हो जाती है इस संगठन की मुक्विशेस्ता आपसी संबंधों की एक मैत्रिपुन और सहयोग पुन प्रकृति का मतलब होता है इसके अंदरगत क्या होता है एक वेक्ति दूसरे वेक्ति के कामों में मदद करने के लिए मदद करता है और उसके लिए वह जिम्मेदार होता है बल्कि वह करता है कि वह अपनी निजी इक्षा तथा पसंद के कारण इसमें वह इसमें शामिल होता है जैसा हम जानते हैं इसका मदलब होता है कि अनापचारिक संगटन का मदलब होता है इट रिफर्स टु दम नेचुरल ग्रूपिंग ऑफ पिपल इन दे वर्क सिटुएशन तो मीट पर्सनल नीड्स यानि कि इसका मदलब होता है कि व्यक्तिका ताउशक्ताओं की पूर्ति के लिए किसी कारेस्थर पर लोगों का स्वतर अस्थापित समुह से होता है यानि कि informal organization का मदलब होता है that organization is informal where the mutual relations are established unconsciously for the common objective यानि कि किसी संगठन में और नवचारिक उसे कहते हैं जिसमें आपसी संबल अज्ञानवश संयुक तुद्देश्यों के लिए बनते हैं इस तरह से अनापचारिक संगठन का मतलब ही होता है जिसकी स्थापना जान बुझकर नहीं की जाती बलकि यह अनायास पारसपरिक समान हीतों और इसके लिए बनाए जाते हैं इसकी कुछ फीचर्स है या हम कह सकते हैं इसकी कुछ विशिस्ताएं हैं पहला है कि बेस्ट ओन फॉर्मल ऑउगनाईजिशन यह आपचारिक संगठन पर आधारीत होता है आपचारिक संगठन में काम कर रहे हैं जो वेक्तियों के बीच ने अनापचारिक संबंद होते हैं यानि कि पहले आपचारिक संगठन सापित होता है और फिर उसी में अनापचारिक बन जाता है दूसरा होता है इस संगठन में आपसी वेभार का कोई लिखित नियम और प्रक्रिया नहीं होता है फिर भी इसकी अपनी समूपरंपरा या कह सकते हैं गूप फॉर्म होती हैं जिसका पालन करना पड़ता है इस तरह से इसमें कह सकते हैं कि कोई रिटन रूल और प्रसुजूर नहीं होती है फिर इंडिपेंडेंट चैनल ऑफ कॉम्मिनिकेशन स्वतंत्र संदेश वाहन श्रिंखला यानि कि कह सकते हैं कि इसमें विभिन वैक्तियों के मद्दे जो हो समय के साथ सीधा संबंच्ट होता है यानि नीचे वॉल्य सीधा उपर वाले से बात कर सकते हैं इसलिए इनके बीच को यह संदेश वाहन श्रिंखला नहीं होता है और मैं सिरिक स्च्च की रिखता या जान बुझकर स्थापित नहीं की जा सकती या हम कह सकते हैं इस नाट डेलिबरेटी ग्रीएटेड अपचारिक संगठन जो होता है वो तो बनाया जाता है लेकिन अनापचारिक संगठन की स्थापित नहीं की जाती बलकि वैक्तियों के आपसी संबंध रूचियों के आधार पर हो जाती है फिर कहता है इट है नो प्लेस ओन और्गनाइजिशन चार्ट यानि संगठन चार्ट पर कोई विशेश ध्यान नहीं होता है या कोई स्थान नहीं होता है जोसे हम जानते हैं कि अनौपचारिक संगठन में कोई विधिवत रूप के रूप में तयार किये गए कोई चार्ट या कोई उसकी जुरुत नहीं होती है या उसका कोई स्थान नहीं होता है इसके अंतरकट जो होता है संगठन पुस्तिका में कोई वैसी जानकारी नहीं दी जाती है और बोलो उसमें काम करते हैं फिर कहता है इसमें कह सकते हैं इसमें वेक्तिकत होने का मतलब यह होता है कि इसके अंतरगत वेक्तियों की जो भावनाओं को ध्यान में रखा जाता है और उन पर किसी भी बात को थोपा नहीं जाता है यानि यह परसनल होता है फिर कहता है इट lacks of stability या स्थाइट्व की कमी इसमें प्राया क्या कहते है कि स्थाइट्व की आभाँ होता है या स्थाइट्व की कमी होती है जैसे माली जे एक वेक्ति आज एक ग्रूप में बैठता है तो कल किसी अन्य ग्रूप से संबंद स्थापित कर सकता है इतना ही नही बलकि एक ही समय में एक से अधिक वेक्तियों के साथ या ग्रूपों के साथ भी हो सकता है यानि कोई stability नहीं होती है और कोई type नहीं होता है इस तरह से ये इसके कुछ features हैं आगे फिर इसमें हम थोड़ा से इसके lab के बारे में जान जाते हैं की informal organization का या उप्चारिक संगठन के क्या lab होते हैं या उसका क्या फायदा होता है पहला कहता है effective communication या प्रभावपुन संदेश वाहन निधारित मार्ग ना होने के कारण कैसा इसमें कोई तो rule और regulation नहीं है इसलिए ना होने के कारण संदेश वाहन में क्या होता है एक प्रभावपुन पधती है जिसके माध्यम से संदेश शिगर अतिशिगर एक स्थान से दूसरे उस्थान तक पहुँचाए जा सकते है फिर कहता है फुलफिर्स दा सोशल नेट्स सामाजी कौशकताओं के पुर्ति अनापचारिक संगठन में समान विचार रखने वाले व्यक्ति अपना संदेश बना लेते हैं जिसके करण क्या होता है संदेश संद्दस संगठनात्म तथा व्यक्तिकत मुद्दों पर एक दूसरे का साथ देते हैं इससे किसी कारे में उन्हें संतुस्ति प्राप्त होती है और संगठन में भायचारे की भावना भी व्रिधी होती है फिर कहता है फुल्फिल्स और्गनाइजेशनल ऑब्जेक्टिफ संगठनात्मक उद्देश्यों की पुर्ति इस तरह से अपचारिक संगठन के दबाउ से इसमें मिलती है और इसमें अनापचारिक संगठन में क्या होता है कि अधिनस्त बिना किसी डर के यानि अपने डाउनवर्ड्स अपने अधिकारियों तक बढ़ा सकते हैं उनसे कह सकते हैं जिससे अधिकारियों की जो उनकी कटनाईयों को जानने में साहता मिलती है और सभी समस्यों का तुरन समाधान निकल जाता है सरलता से समस्याई दूसरे के से कह सकते हैं कि संगणनात्मा पुद्धिश्यों को प्राप्ट करने में आसानी होती है नेक्स है, इसकी कुछ लिमिटेशन हैं, हम कह सकते हैं ये तो है, लेकिन इसकी कुछ अपनी लिमिटेशन भी हैं या सीमाएं हैं पहला कहता है इट्स क्रियेट्स र्यूमर्स अनापचार एक संगठन में क्या होता है कि सभी वेक्ति लापरवाही बातचीत करते रहते हैं और कई बार गलत बात एक दुसरे वेक्ति को तक पैल जाती है जिसके फलस्रुप कह सकते हैं कि जूमर्स को इसमें बढ़ावा मिलता है फिर कहता है इट्रेशन चेंज या परिवर्तन का विरोध करता है या संगठन इसमें क्या होता है कि परिवर्तनों का विरोध करता और पुरानी पद्धियों कोई लागू करने पर ज्यादा जोर देता है फिर है pressures of group norms समुह परमपराओं का दबाओ इसमें क्या होता है इस संगठन में सदस्यों पर समुह परमपराओं का पालन करने का दबाओ रहता है कई बार क्या होता है कि अनापचारिक समुहों में एकत्रित कुछ कर्मचारी अपने लक्ष को लक्ष से बेखबर हो जाते हैं और सभी एक आवाज में अपने अधिकारियों का बिरोध करने का निर्णे ले लेते हैं ऐसे स्थिती में क्या होता है कि उत्पादक्ता पर विपरी प्रभाओ पढ़ता है इसलिए कह सकते हैं प्रेशर ओफ ग्रूप नॉम्स इसलिए इसमें समुप अरमबराओ उपर किछ दबाओ रहता है इस तरह से हम देखते हैं कि फॉर्मल और इंफॉर्मल और इजिशन में थोड़े से डिफरेंसेज हैं या कह सकते हैं दोनों के अपने कुछ कुण और दोश होते हैं इस तरह से आपचारिक संगठन में क्या होता है और नापचारिक संगठन में एक समुप में कारे करते हैं इस तरह से जरूरी है और जैसे कैची को कारे करने के लिए योग ये बनाने के लिए उसमें दो ब्लेडों की आउशक्ता होती है इसी तरह से किसी और्गनाइजेशन में फार्मल और इन्फार्मल दोनों का समन्वित रूप कह सकते हैं होना जरूरी होता है जिससे काम आसानी सोग सके थैंक यू